Hello students, welcome to our channel Solution Pharmacy. अभी जैसा आप लोग जानते हैं, हम लोग जो टॉपिक पढ़ रहे थे वो टॉपिक था हमारा Drug Metabolism. तो इसमें अपन लोग पहले फेज़ वन पढ़ चुके हैं, फिर हमने फेज़ टू देखा था, स्टार्ट किया था, जिसमें से हमने एक ग्लूकोरिनिडेशन वाला रिएक्शन अपन ने देख लिया था। अब आइए अपन आगे चलते हैं, जो है हमारा ग्लूटाथायोन कॉन्जुगेशन। देखिए, ग्लूटाथायोन को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं जी एच एस से। इसमें एक थायोल ग्रुप होता है। थायोल ग्रुप मतलब always remember S H is for thiol. तो यहाँ थायोल ग्रुप होता है जिसमें ट्राईपेप्टाइड ग्रुप कंटेनिंग होता है, यानी कि थायोल के साथ ट्राईपेप्टाइड प्रेजेंट होता है। अब ये जो कॉम्बिनेशन है थायोल और ट्राईपेप्टाइड का, इसका बहुत इंपॉर्टेंस है ड्रग के डिटॉक्सिफिकेशन में, ठीक है। तो ग्लूटाथायोन को हम लोग और एक कॉमन नाम से जानते हैं जिसको बोलते हैं मरकैप्टोप्यूरिक एसिड। अब देखिए, जो भी हमारे ड्रग के पास में एस एच ग्रुप यानी कि थायोल ग्रुप प्रेजेंट होता है, इसमें रिएक्शन किसके साथ होता है? इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कंपाउंड, यानी कि हमारे ड्रग का वो पोर्शन जहां पर इलेक्ट्रॉन की कमी होगी, डेफिशिएंसी यानी कमी होगी, तो इलेक्ट्रॉन की कमी होगी, वो वाले पोर्शन में हमारा थायोल ग्रुप जुड़ जाता है। और अब जो न्यू चीज बनती है that is three substituted glutathione adduct. Adduct is for intermediate, है ना। अब ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कौन कौन सी चीजें हो सकती हैं भाई? जो सल्फेट्स हो, सल्फोनेट्स हो, नाइट्रेट्स हो, अल्काइल अराइल हलाइड्स हो, है ना। तो ये जो कॉम्बिनेशन है स्टूडेंट्स, ये एक एंजाइम की मदद से बनता है और उस एंजाइम का नाम है ग्लूटाथायोन थ्री ट्रांसफरेज, ठीक है। तो फर्दर क्या होता है, जैसे आपका ग्लूटाथायोन बना तो ग्लूटाथायोन का जितना भी कॉन्जुगेट होता है ये हमारी बॉडी के अंदर इनसाइड बॉडी किसमें डिग्रेड हो जाता है? मरकैप्टोप्यूरिक एसिड में। अब मरकैप्टोप्यूरिक एसिड का एक्सक्रीशन इजी होता है। जैसे देखिए, ये हो गया हमारा एक बेंजीन रिंग जिसमें क्लोरीन है, क्या नाम हो गया इसका? क्लोरोबेंजीन, है ना। ये ग्लूटाथायोन के साथ आपका अटैच हुआ, यहाँ पर आपका ये जो सी एल ग्रुप था ये रिमूव होके यहाँ पर एस जी अटैच हो गया। ये सी एल इस H के साथ HCl बना के निकल गया। और आपका ये जो S है यानी कि जो थायोल से सल्फर जो मिला था वो फ्री घूम रहा था, वो एंजाइम ट्रांसफेरेज की मदद से आपका रिंग के साथ मेन पेरेंट ड्रग के साथ अटैच हुआ। अब ये मेटाबोलाइट बॉडी से इजीली एक्सक्रीट आउट हो जाएगा। है जैसे मान लीजिए हमारे पास ऐसे ड्रग हैं जिनमें नाइट्रो ग्रुप प्रेजेंट है यानी कि NO2 ग्रुप प्रेजेंट है, तो ये NO2 ग्रुप जो हमारे प्रेजेंट होते हैं ये एक्टिवेट हो जाते हैं और एक्टिवेट हो जाने के बाद वैसोडाइलेटर प्रॉपर्टी देते हैं। किससे एक्टिवेट हो जाते हैं? ग्लूटाथायोन की वजह से। वैसोडाइलेटर मतलब जो वेसल्स हैं वो फैल जाती हैं, ऐसी डायलेट हो जाती हैं, है ना। तो वैसोडाइलेटर प्रॉपर्टी देने के लिए भी आपकी ग्लूटाथायोन मदद करता है। इसमें एक दूसरा पार्ट है दैट इज सल्फेट कॉन्जुगेशन, है ना। तो सल्फेट कॉन्जुगेशन भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपका फेज टू कॉन्जुगेशन का, क्योंकि इसी की मदद से आपके सारे के सारे स्टेरॉइडल ड्रग्स जो हैं वो मेटाबोलाइज होते हैं। जितने भी स्टेरॉइड कंटेनिंग ड्रग हैं उन सब का Metabolism कब हो सकता है? जब आप सल्फेट कॉन्जुगेशन करेंगे, ठीक है। तो सल्फेट कॉन्जुगेशन के समय क्या होता है कि कुछ फंक्शनल ग्रुप जैसे कि phenol, alcohol, hydroxy group, aromatic amine, ये सब एक्टिवेट होते हैं सल्फेट की प्रेजेंस में बिफोर कपलिंग यानी बॉडी में जुड़ने के पहले, ठीक है। तो जो एंजाइम इन फंक्शनल ग्रुप को एक्टिवेट कर देता है वो कहलाता है थ्री फॉस्फो एडिनोसिन फाइव फॉस्फोसल्फेट। इसको PAPS से रिप्रेजेंट करते हैं और इसमें सल्फोकाइनेज एंजाइम होता है जो इनको एक्टिवेट कर देता है। ये प्रोसेस कहाँ होती है? लीवर, किडनी, इंटेस्टाइन में होती है। अब जो ड्रग्स आपके सल्फेट कॉन्जुगेशन के अंदर जाते हैं जैसे कि इस्ट्रोन, सल्ब्यूटामॉल, है ना, टर्ब्यूटालाइन, मिथाइल डोपा, ये सब के सब आपके बॉडी से कब एक्सक्रीट होते हैं? जब ये सल्फेट कॉन्जुगेशन बनाते हैं। देखिए ये आपका एक स्टेरॉइडल ड्रग हो गया, इसमें PAPS एंजाइम यानी कि ये वाला थ्री फॉस्फोरो एडिनोसिन फाइव फॉस्फोसल्फेट ये मदद करता है। तो आपका जो N ग्रुप है ये आप देखिए N के साथ में S O three minus और एक और ये O, ये वाला O जो है ये आपके मेन पेरेंट से, मेन पेरेंट ड्रग से कनेक्ट हो जाता है। इस प्रकार से ये सल्फेट कॉन्जुगेट जो बनता है इसको बॉडी से एक्सक्रीट कराना इजी हो जाता है। इसी कैटेगरी के अंदर अगला आता है अमीनो एसिड कॉन्जुगेट। तो अमीनो एसिड कॉन्जुगेशन में जो सबसे कॉमन है दैट इज ग्लाइसिन और सेकंड कॉमन है ग्लूटामिन। सबसे पहला अमीनो एसिड कॉन्जुगेशन कौन करता है? ग्लाइसिन, और दूसरा कौन करता है? ग्लूटामिन, है ना। तो ऐसे ड्रग्स जिनमें एरोमेटिक एसिड्स हैं या अराइल अल्काइल एसिड्स हैं वो इसके अंदर आगे जाते हैं, है ना। अगर आपके पास कार्बोक्सिलिक ग्रुप आया है फेज वन के बाद तो वहां पर भी अमीनो एसिड कॉन्जुगेशन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे लिए मददगार कौन होता है, हमारा हेल्प कौन करता है? एक कोएंजाइम ए होता है, ठीक है। कोएंजाइम ए असाइल सिंथेटेज की प्रेजेंस में थायोईस्टर बनाता है। ये थायोईस्टर ग्लाइसिन से रिएक्ट करता है in the presence of transacetylase. अब ट्रांसएसिटाइलेज के प्रेजेंस में जब ये रिएक्शन करता है तो अमीनो एसिड कॉन्जुगेट बनता है और ड्रग बॉडी के बाहर जाता है। देखिए हमारे पास है बेंजोइक एसिड, ये benzene ring C double O H है ना। इसमें सबसे पहले एसाइल सिंथेटेज मदद करता है, किसके प्रेजेंस में? कोएंजाइम ए के प्रेजेंस में। यहाँ पर एक इंटरमीडिएट जैसा बनता है which is known as thioester. ये थायोईस्टर जो है ये और सिंथेसिस होता है ग्लाइसिन की मदद से। अब ग्लाइसिन की मदद से और फर्दर मेटाबोलाइज होने के बाद में आपको एक न्यू कंपाउंड मिलता है जिसको हम लोग हिप्यूरिक एसिड बोलते हैं। अब इस हिप्यूरिक एसिड को, जो कि एक अमीनो एसिड कॉन्जुगेट है, इसको बॉडी से बाहर निकालना बहुत ही आसान हो जाता है। नेक्स्ट इसके अंदर आता है आपका मिथाइलेशन, ठीक है। तो मिथाइलेशन जो होता है वो प्रोसेस आप कहाँ यूज करते हैं? एंडोजिनस एंजाइम के Metabolism के समय आप मिथाइलेशन का प्रोसेस यूज करते हैं। मिथाइलेशन हमको नाम से ही समझ में आ रहा है कि यहाँ पर मिथाइल ग्रुप होगा जिसको हम भगा देंगे, यानी कि ट्रांसफर कर देंगे। किसकी मदद से? कोएंजाइम एस एडिनोसिल मिथियोनिन की प्रेजेंस में, ठीक है। और साथ में यहाँ पर अगर फिनोलिक OH ग्रुप प्रेजेंट है तो उसके लिए हम लोग यूज करते हैं कैटिकॉल ओ मिथाइल ट्रांसफरेज, ठीक है। रिएक्शन में आपका क्या होता है, एंडोजिनस अमीन्स का एक्शन रुकता है, न्यूरोट्रांसमीटर जो बॉडी में प्रेजेंट होते हैं उनमें, ठीक। अब यहाँ पर जो मिथाइल ग्रुप है, यानी कि हमारी ड्रग का जो सी एच थ्री ग्रुप है वो जुड़ता है सैम, सैम यानी ये एस एडिनाइल मिथियोनिन के साथ, और फिर आपका सल्फोनियम सेंटर का फॉर्मेशन कर लेता है। अब हमारा जो न्यू कंपाउंड बना है वो कैसे नेचर का है, इलेक्ट्रोफिलिक नेचर का। अभी ये इलेक्ट्रोफिलिक नेचर का है, अब आप इसको आसानी से क्या कर सकते हैं, तोड़ के बॉडी से बाहर निकाल सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल देखिए, ये है हमारा नॉर एपिनेफ्रिन। ये नॉर एपिनेफ्रिन में आप ये देख सकते हो यहाँ पर एक ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है, है ना। ये वाला ओ एच ग्रुप जो है ये किस में कन्वर्ट हो जा रहा है, ओ सी एच थ्री, मतलब मिथॉक्सी में। ये मिथॉक्सी ग्रुप का कन्वर्जन जो है वो इजी है और अब ये बॉडी से बाहर निकालना एज कंपेयर टू दिस आपका इजी होता है। कुछ और ड्रग्स जो मिथाइलेशन करते हैं वो है डोपामीन और सिक्स मरकैप्टोप्यूरिन। इसके बाद इसमें एक और चीज़ है, that is acylation. Acylation is also a part of phase two reaction. देखिए आपके पास कुछ ना कुछ एरोमेटिक अमीन्स या एलिफेटिक अमीन्स होते हैं जिनको आप एसाइलेट करते हैं with the help of coenzyme A. अब कोएंजाइम ए के साथ एक एंजाइम भी आपकी मदद करता है जिसका नाम है एन एसिटाइल ट्रांसफेरेज। यहाँ पर जो लिंकेज बनता है that linkage is known as thioester linkage. इस प्रोसेस के लिए, एसिटाइलेशन की प्रोसेस के लिए बॉडी में liver, lungs, spleen, gastric cells, RBCs ये सब अवेलेबल होते हैं। इस प्रोसेस में आपका ड्रग की जो वाटर Solubility है ये नहीं बढ़ती, ठीक है, वाटर में सॉल्यूबल नहीं होगा, लेकिन एसिटाइलेशन का जो प्रोसेस है ये हमारे ड्रग की फार्माकोलॉजिकल एक्टिविटी को टर्मिनेट कर देता है, मतलब रोक देता है। और टर्मिनेशन के बाद जो है अमीनो मेटाबोलाइट्स का फॉर्मेशन हो जाता है। और फिर अमीनो मेटाबोलाइट्स बन गए तो आपका वो अमीनो एसिड कॉन्जुगेशन के थ्रू बॉडी से ब्रेक होके बाहर चले जाएँगे। यहाँ एसिटाइलेशन में आप एक चीज़ ये ध्यान रखेंगे कि यहाँ पर वाटर में Solubility नहीं बढ़ती है, जबकि हमारा जो फेज टू रिएक्शन था उसमें हमने स्टार्टिंग में बात की थी कि हमारा मेन टारगेट होता है ड्रग को मोर पोलर बना के वाटर में मोर सॉल्यूबल करना, सो that उसका एक्सक्रीशन इजी हो जाए। तो ये इंपॉर्टेंट आपके लिए पॉइंट बनता है कि in which phase two reaction water solubility is not increased, तो उसका आंसर है एसिटाइलेशन, है ना। यहाँ आप देखिए आपके पास एक ड्रग है हाइड्रोलाजीन नाम का, इसमें हम लोग एसिटाइल कोएंजाइम ए की मदद लेते हैं और यहाँ पर एसिटाइलेशन रिएक्शन होता है। तो ये जो न्यू कंपाउंड बनता है that is known as N acetyl hydrazine. तो ये तो ड्रग्स आपके एसिटाइलेशन के अंदर जाते हैं, उनका एक आध एग्जाम्पल और है जैसे आइसोनियाजाइड, फिनोलाजीन, है ना। तो स्टूडेंट्स आई होप आपको ये Drug Metabolism के दोनों फेजेस समझ में आए होंगे। अगर आपको हमारा ये नोट्स चाहिए हो तो प्लीज़ आप हमारा ऐप Solution Pharmacy डाउनलोड करिए। Thank you so much.